पुराना इतिहास है, देख लीजिए आप लोग। इसमें भी स्थापित है यहाँ देवों के देव महादेव, साक्षात महादेव जी का ये है। और देख लीजिए बहुत पुराना, बहुत नटराज भगवान का भी यहाँ स्थापित है। बहुत यहाँ मूर्तियाँ हैं जो यहाँ की विशेषताएं के बारे में बताते हैं। और ऐसे सदियों पुराना मूर्ति भी इस मंदिर में अभी स्थापित है। लोग चढ़ावा भी चढ़ाते हैं। और देख लीजिए ये देवों के देव महादेव के और बहुत ज़्यादा पूरा मंदिर परिसर गूंज उठता है घंटी के आवाज़ से। यहाँ भी पूजा होती है और ख़ास करके यहाँ की जो विशेषताएं हैं हम आपको दिखाने का प्रयास कर रहे हैं। और बाकी मंदिर का भी आप लोग दर्शन किए हैं। अब यहाँ के बाबा तो नहीं है, जो पुजारी हैं वो तो नहीं है। अगर वो होते तो उनसे विशेष यहाँ के इतिहास के बारे में हम आपको जानकारी बताते। अगर आप यहाँ के बारे में कुछ भी जानते हैं तो हमें कमेंट में ज़रूर बताइए, क्योंकि अभी हम लोग उपस्थित हैं मधेपुरा ज़िला के विख्यात मंदिर मंदिर में। और इस मंदिर में विवाह भवन भी है, विवाह भवन भी बना हुआ है जो दूर दूर से श्रद्धालु भी आते हैं यहाँ दर्शन करने, वो भी रहते हैं। और एक मंदिर इधर साइड में भी है और एक मंदिर उधर भी है। सभी मंदिरों का दर्शन करवाते हैं। ये मधेपुरा जिला स्थित नया नगर गांव में स्थापित है माँ भगवती की मंदिर। ये मंदिर है, यहाँ के जो श्रद्धालु इस मंदिर में आते हैं, दर्शन करने आते हैं। और बहुत सारे भक्त उधर भी आए हैं, तालाब के पास बैठे हुए हैं और माँ के दर्शन करने आए हैं, गाड़ी का पूजा करवाने आए हैं। और ख़ास करके हम उस तालाब के भी पास जाने का प्रयास करेंगे। सबसे पहले और भी मंदिर है, पहले मंदिर के दर्शन करवा देते हैं आप लोग को। पहले आप मंदिर का दर्शन कर लीजिए, उसके बाद यहाँ का जो आकर्षण का केंद्र बना रहता है, लोग आकर्षित होकर के यहाँ आते हैं। उधर भी बहुत कुछ है, तालाब के पीछे भी बहुत कुछ है। अभी पहले आप लोग मंदिर और प्रतिमा का दर्शन कर लीजिए। नया नगर में अभी हम लोग हैं माँ के दर्शन। और यहाँ देख लीजिए भगवान विष्णु है, भगवान विष्णु है और माँ लक्ष्मी है शायद। हाँ, भगवान विष्णु है या ऐसे ही कुछ प्रतिमा है। तो आप लोग भगवान विष्णु के रूप में भी देख लीजिए। और भी बहुत ऐसे यहाँ का विख्यात कुछ है, इतिहास यहाँ का बहुत पुराना है, लेकिन यहाँ के इतिहास के बारे में जिन्हें जानकारी है वो अभी मंदिर में उपस्थित नहीं है। तो अभी माँ का आप लोग दर्शन कर लीजिए। अगर आप लोग कमेंट में हमें बताएंगे कि यहाँ के इतिहास के बारे में जानकारी चाहे तो हम आपको B top BIHAR NEWS के माध्यम से यहाँ की पूरी जानकारी भी साझा करेंगे जानकारों से जान करके। लेकिन इधर भी एक मंदिर है, इस मंदिर में भी हम आते हैं और यहाँ के जो प्रतिमा स्थापित है उस प्रतिमा का भी दर्शन करवाते हैं। और बहुत सारे भक्त भी यहाँ पे आए हैं माँ का दर्शन करने। और ये देखिए, ये वो मंदिर है, यहाँ पे साक्षात भगवान विराजमान है, महावीर हनुमान जी यहाँ विराजमान है। और महावीर हनुमान जी जो अभी कलयुग के देवता हैं वो यहाँ विराजमान है। देख लीजिए, आपको हनुमान जी का दर्शन करवाते हैं, जो कि नया नगर में स्थापित मंदिर है हनुमान जी का। यहाँ हनुमान जी भी है और माँ भगवती का भी आप लोग विस्तार पूर्वक देखें। और अगला जो यहाँ तालाब है जो आकर्षण का केंद्र बना रहता है, भक्त यहाँ घूमने अगर आते हैं तो उस तालाब के पास जरूर जाते हैं। और बाकी पार्क वगैरह भी बना हुआ है, लोग फोटो वगैरह शूट भी करवाते हैं इधर। और बहुत सारे ऐसे श्रद्धालु हैं जो मंदिर आते हैं घूमने फिरने। बहुत कुछ यहाँ पे है, अगर आप यहाँ का दर्शन करना चाहते हैं तो आप लोग जरूर आएं।